सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए असलाम अलेक्म बीटफिल फ्रेंड्स माइम इस असलान एमद और वाचिंग पीके बाइक्स तो फ्रेंड्स जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर यह पिक्चर देखते हैं यह पिक्चर यामाहा के फेस्बुक के ऑफिशल पेज से ली गई है इस पर यह लिखा हुआ है कि इस टा में यामाहा वाले भी सोच रहे हैं वह जो लॉंचिंग है वह 2019 के मिड में आ सकती है लेकिन अभी जो नया मॉडल लॉंच होने वाला है आज हम उसके बारों में बात करेंगे तो फ्रेंड्स आपको याद होगा मैंने बहुत पहले 2018 YBZ की एक वीडियो बनाई थी जिसमें भाई ने इसकी मॉडिफिकेशन कराई थी उसमें इसने अलॉय निम्जोर्ट पर डिस्क ब्रेक जो है वो लगवाई थी तो आपको ये चीज़ बता दूं कि यामाहा भी अपना एक नया मॉडल लॉंच करने वाला है बिलकुल ऐसा ही सेम ही उन्होंने ये वीडियो देखी तो नीचे डिस्किपिशन में मैं उस वीडियो का आपको लिंक दे दूँगा वहाँ पर जाकर आप वीडियो देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि उस बंदेगा कितना खर्चा आया था तो फ्रेंड जैसा कि आपने देखा यामाहा ने अपने 2018 में कुछ ने कलर मतारिफ कर जरूर होती है उसी तरह यामाहा ने प्लैन किया कि YBZ2 2019 मौडल जब लॉंच किया जाएगा उसमें भी एक निया ब्लू कलर आपको देखने में मिलेगा उसके लावा जो बेसिक चेंजिस आपको यह मिलेंगे कि स्पोक्स्रिम्स को खतम करके अलॉरियम्स आपको मिल जाए जो यामाहा की पहले प्राइज आ रही थी YBZ1,19,900 रुपे आ रही थी तो यह चीज अपने माइन में रखिये कि अगर यामाहा अपने YBZ2 2019 में अलॉयरियम्स डिस्क बेक दे देता है तो इसकी जो प्राइज डिक्रीस होने वाली है वो यह है कि इसकी प्राइज में 20 से 25 से 25,000 रुपे तक का इजाफा आने वाला है और इसकी यह प्राइज यमाहा के YBR125G और YBR125 के लेवल तक आ सकती है तो अभी हम बात करेंगे यानि के कंपेर करेंगे इन दोनों मॉडल्स को जो के बहुत टकर का मुकाबला आगे आने वाले दिनों में देखा जा सकता है वो का मुकाबला क्या है कि होंडा CG125 ने भी अपनी एक नियूज लीग की थी जहांपर हमें यह पता लगा था कि होंडा CG125 अपना सेल्फ स्टार्ट मॉडल देने वाला है और उसके इलावा उसमें 5 गेर्स की आप्शन भी आने वाली है तो यह बात कितनी हद तक सच है अगर मै एक तरह का मैसिज भी दिया था होंडा वालों को कि अगर होंडा ने ये चेंजिस नहीं लाई तो पाकिस्तान में होंडा का शेर वाला हाल होने वाला है क्योंकि यामाहा ने जब अपना YBZ मॉडल लांच किया था तो उसमें सेल्फ स्टार्ट देकर बहुत बड़ी बाजी अपनी तर्फ लेगा था काफी जो इनके कंजूमर थे होंडा CG125 के लवर्स थे वो ये दो चीज़े देख रहे थे के एक तो आपको सल्स्टार्ट मिल जाता है उसके लावा आपको SOHC यानिके सिंगल अवरहट कैम्शेफ्ट इंजिन की आपको यहाँ पर आप्शन मिल जा बात क्या है यह यामाहा को भी पता है और होंडा को भी पता है इसलिए आपका होंडा CG125 2019 मौडल जो है लाउंच होने में डिले किया जा रहा है और यहाँ पर एक पैंतरा केलते हुए यामाहा ने भी अपनी न्यूज शाया की जहांपर हमें यह चीज़ यह लीक समय में में रही है कि यामाहा भी अपना न्या मौडल 2019 जो के YBZ की शकल में पाकिस्तान में लाउंच करवाएगा लेकिन जो यह चीज़ कंफर्म है कि होंडा CG125 जो है पहले लाउंच हो जाएगा उसके बाद यामाहा अपना न्या पैंतरा फेंकेगा यानि कि एक नई बाजी खेलेग जैसा के होंडा CG125 में कुछ चेंजिंग आने वाला है इसके इलावा होंडा डिलक्स भी जो है वो टोटली चेंज करके मार्किट में लाउंच किया जाएगा अगर इन दोनों बाइक्स में किसी किसम का कोई चेंज ना आया और सिर्फ फोर सिर्फ ग्राफिक्स चेंज करके म मार्किट में दوبारा से इसको लाउंच कर दिया गया तो यहाँ पर आपको बता दूँ किया माहाई भी जी जो है वो बाजी ले जाएगा आपका इस बार में क्या कहने नीचे मुझे कमेट्स करके जरूर बताएगा वीडियो चलेगी है तो कर दीजे लाइक दिखा दीजे I'm in love with you